पाली से अब खबर बता दें, कोतवाली पुलिस की यहां पर बड़ी कारवाई सामने आई है हरियाना से गुजरात ज़या रहे तेल के टैंकर में लाखों रुपए की शराब की पेटियां बरामत की गई है तेल के टैंकर के आड़ में ये शराब सप्लाई की जा रही थी टैंकर में खरीब 600 काटन अंग्रेजी शराब भरी हुई थी कोटवाली पुलिस की बड़ी कारवाई यहाँ पर तेल के टेंकर की आड़ में शराब की सप्लाई यहां पर हो रही थी खरीब 600 कार्टन अंग्रेजी शराब इस टेंकर में भरी हुई थी लाखो रुपए की शराब की पेटें यहां से बरामत की गई है हरियाना से गुजरात जा रहे तेल के टेंकर में ये बरामद की की गई शराब की पेटियों की तेल की टेंकर की आड़ में यहाँ पर शराब की सप्लाई की जा रही थे करीब 600 कार्टन अंग्रेजी शराब इस टेंकर में भरी हुई थी पाली कोटवाली पुलिस की यहाँ पर बड़ी कारवाई सामने आई है लाखों रुपे की शराब की पेटियों बरामद की गई है एक बड़ी सफलता इसे कहे सकते हैं हरियान से गुजरात जा रहे तेल की टेंकर में यह शराब सप्लाई की जा रही थी खरीब 600 कारटन अंग्रेजी शराब इस टेंकर में भरी हुई थी तेल की आड में शराब की सप्लाई यहां से हो रही थी खोटवाली पुलिस की बड़ी कारवाई यहां पर सामने आई है लाखों रुपे की शराब की पेटियों यहां से बरामद की गई है टेंकर यह तेल का है लेकिन इसमें अंग्रेजी शराब की 600 कारटन भरे हुए थे एक बड़ी कारवाई को अंजाम यहां पर दिया गया हर्यान से गुजरात ज़ा रहा था यह तेल का टेंकर और लाखों रुपे की शराब की पेटियों यहां से बरामद की गई है करीब 600 कारटन अंग्रेजी शराब की बरामदगी इस टेंकर में से हुई है पालीस ने हमारे समवादा था मनीश राठोड फिलाल फोन लाइन पर हमारे साथ जुड़ चुके हैं मनीश के इस प्रकार के यह कारवाई रही किस तरह से इस पूरे यह जो बरामदगी की गई है शराब की पेटियों की किस तरीके से सामने लाया गया यह पूरा मामला मनीशा पता देना जाउगा की पाली कोत्वाली पुलिस वर देश्टी टीम के परवारी राइन लाज लिपंगर सिंग कोत्वाली खाना परवाई सार्दा विश्टोई के नेतरतु में यह आज सुबे करीब चार बजे पाली के किसान केसरी पड़ों के आगे जो कि अरियाना से गुज्रा जा रहा था एक टेल का टैंकर जिसमें मुग्बीर की सूटना पर इसे चेक किया गया और लापू रुपे की इसमें सराब की पेटिया पुलिस में बरमत की है बिलकुल मनीश बहुत चुक्रिया तमाम जानकारी के लिए आपका एक बड़ी करवाई को यहाँ पर अंजाम दिया गया करीब 600 काटन अंग्रेजी शराब यहां से बरमत की गई है जो हर्याना से गुजरात ले जाए जा रही थी